पाना है अगर मंजिल, दिन रात सदा चलना, बनना है अगर सोना, सूरज की तरह तपना। बना लो अपनी खुददारी, जीवन का अपने गहना। लाख दुखों का पहरा हो, चाहे सागर कितना गहरा, पार करो मेहनत हिम्मत से सारा घना अंधेरा। Kiske Roke Ruka Hai Savera, Kiske Roke Ruka Hai Savera.
एक बार स्वयं सहायता समिति का बागडोर मेरे हाथ में आ जाए, धीरज बेटा के विचार के आधार पर गांव के किसानों को रुपया पैसा के मामले में एकदम चमका देंगे।
कल का आना पक्का, हुँ? हम आपका इंतजार करेंगे।
अगर वही सब करना है ना तो हमेशा की खातिर तो हर भाई के वहां भेज देंगे, और अगर इस घर में रहना है ना तो जो हम कहेंगे वो ही करना पड़ेगा तोहार को।
अच्छा ये बताइए, किरनिया के लिए लड़का देखने जा रहे हैं ना?
आजकल मैं सोचता हूँ कि निकल ही जाऊं।
बाबूजी, किरनिया के लिए वो रिश्ता ठीक नहीं है। मैं यही तो अम्मा को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और देखो अम्मा, किरनिया का साथ कोई दे ना दे, हम तो देंगे। काहे कि किरनिया के साथ कोई अत्याचार हम नहीं होने देंगे।
जिस बेटे को अपनी कोख से जन्म दिया, उसी के परिवार की सुख शांति के मोह में हमने अपने दूसरे बेटे को इतना बड़ा लांछन लगा दिए। धीरज के लिए कहा गया एक एक शब्द हमरे ही करेजा को चीर रहा है।
क्या बात है धीरज, अब तो तुम किसी भी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बन सकते हो। फाइनली मुझे समझ आ गया कि तुमने वो विदेशी कंपनी का प्रपोजल क्यों रिजेक्ट किया था, क्योंकि तुम हमेशा से प्रोफेसर बनना चाहते थे, क्योंकि तुम जो अपना ज्ञान था वो सब में बांटना चाहते थे। फाइनली अब तुम्हारा सपना पूरा हो रहा है और मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ को लेकर। धीरज, एक बात बोलूँ, प्लीज़ अब बस जल्दी आ जाओ, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही हूँ। Really I miss you. Dheeraj, hello hello, मेरी आवाज़ आ रही है? हेलो।
वो तुम्हारी सिविल सर्विस की तैयारी चल रही थी ना, क्या हुआ उसका?
हाँ वो तो ठीक है, पता है वो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर का फॉर्म आया है और तुम्हें पता है ना कि मुझे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। अच्छा तुम्हें पता ही है ना कि मुझे गांव देहात में कोई खास मन नहीं लगता। अगर मैं बीडीओ बन भी गई तो you know वहीं पे बोर हो जाऊंगी और मैं रह नहीं पाऊंगी। अच्छा ठीक है, ये सब बातें अभी बंद करो और ये बताओ तुम कब आ रहे हो? लिसन, अब तुम्हें उसको बहाना नहीं है ना कि मैं ये या वो, अब बस तुम जल्दी आ जाओ, मैं और इंतजार नहीं कर सकती। अच्छा सुनो, अब मुझे कुछ नहीं सुनना है, बस अब तुम जल्दी से आ जाओ, मैं हमारी नई जिंदगी की शुरुआत करना चाहती हूँ।
आशा तुम?
भैया वो
देखो शिखा, मैं अपने गांव वालों को छोड़कर कहीं नहीं जा सकता। बाद में बात करता हूँ।
धीरज ने मेरा कॉल कट किया।
क्या बात है बेटा?
भैया वो मैंने आपके कपड़े इस्त्री कर दिए हैं।
अरे तुम्हें तकलीफ की क्या जरूरत थी यार, मैं खुद कर लेता। क्या हुआ बेटा?
भैया आप तो बेटा छाया दीदी या उनको बोलते हैं ना?
तुम पराई थोड़ी ना हो मेरे लिए। मेरे लिए जिस तरह से सूरज और छाया है वैसे तुम भी हो।
भैया अगर मैं आपकी अपनी हूँ, कोई पराई नहीं हूँ, तो कोई आपके सम्मान पर उंगली उठाए ये भी तो अच्छी बात नहीं है ना।
कौन मेरे सम्मान पर उंगली उठा रहा है? हुँ?
भैया सच में आपको माँ जी की बात का बुरा तो नहीं लगा? उन्होंने जो कुछ भी कहा आपसे।
अरे वो मेरी माँ है, माँ की बातों का कोई बुरा मानता है क्या? देखो माँ की बातों को दिल से मत लगाना। और वैसे भी कभी भी मैंने तुम में और छाया में कोई भेद नहीं किया। अब तो रिश्ता और पक्का हो गया है ना।
भैया मेरे सपनों को पूरा करने की वजह से आपके सम्मान पर कोई उंगली उठाए तो ऐसे सपनों को तिलांजलि देना ही मैं बेहतर समझती हूँ। और सच तो कहती है माँ जी, क्या होगा पढ़ाई लिखाई से, मेरी वजह से इस परिवार में दरार पड़े, इससे अच्छा होगा कि मैं आगे पढ़ूँ ही ना।
पागल हो गई हो क्या? परिवार में दरार तब आती है जब मन नहीं मिलता है। और तुम्हें क्या लगता है कि मां ये सब करके खुश होगी? अरे मैं जानता हूं उसे, बेटा हूं उसका। एक तरफ तो डांटती है और दूसरी तरफ जाके खुद ही रोती है।
जिस बेटे को अपनी कोख से जन्म दिया उसी के परिवार की सुख शांति के मोह में हमने अपने दूसरे बेटे को इतना बड़ा लांछन लगा दिए। धीरज के लिए कहा गया एक एक शब्द हमरे ही करेजा को चीर रहा है।
<laughs> और वैसे मैं देख रहा हूं आजकल तुम सूरज की जैसी बातें करने लगी हो। ऐसे वो भी मेरे लिए कोई भी बात सुन नहीं सकता था किसी से।
वो भी तो आपका सम्मान करते हैं ना।
देखो बेटा, तकदीर वही बदलता है जो हार स्वीकार ना करे और अपने इरादे पर अडिग रहे। तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, या तो संघर्ष के डर से हार मान जाओ, या तो फिर जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, या तो फिर साबित करो कि सपने देखना कोई गुनाह नहीं है।
वैसे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर का फॉर्म आया है, तुम काबिल हो, अगर थोड़ा मेहनत करोगी तो सफल हो जाएगा। और तुम्हारी बीए की परीक्षाएं भी होने वाली है ना?
जी भैया।
देखो बेटा, हार जाना और हार मानना दोनों बातों में बहुत फर्क है।
अरे सूरज, तो खाना नहीं खाया?
टाइम ही नहीं मिला यार।
भाई टाइम पे खाना वाना खा लिया कर। जानता है सूरज, यार इस शहर के प्रदूषण और ट्रैफिक से अच्छा ना अपना गांव ही है।
हाँ।
कम से कम वहाँ साफ और खुली हवा में सांस तो ले सकते हैं।
हम्म, लेकिन गांव में गरीबी और बेरोजगारी का अभिशाप भी है। छोटी छोटी चीज़ों के लिए कितनी मशक्कत करनी पड़ती है, पता है ना तुझे?
जो न समझे उसके लिए अभिशाप, और जो समझ जाए उसके लिए वरदान। अब जो ये रोटी जो तुम खा रहे हो ना, उसका गेहूं भी तो गांव से ही आता है।
<laughs> तुम्हें गांव इतना ही प्यारा था ना, तो शहर क्यों आ गए भाई? और जब आ गए हो तो थोड़े से यहाँ के गुण भी गा लो।
वो तो एहसानमंद हूँ इस शहर का जिसने मुझे रोजी रोटी दिया। लेकिन सच कहूँ ना सूरज, अगर मेरे पास गांव में ज़मीन होती ना तो मैं इस शहर में कभी नहीं आता। वहीं पड़ा रहता सुकून से, खेती करता, खुले आसमान के नीचे सोता। कुएं का अंजूरी भर पानी जिस अपनेपन से प्यास बुझाती है ना, वो सुकून इस शहर के मिनरल वाटर में भी नहीं है यार।
मेरा दोस्त दार्शनिक हो गया, हम्म, शहर में रह के सुकून की बात कर रहा है। वाह भाई, कुछ दिन पहले तो जनाब कह रहे थे कि बस पैसा आना चाहिए, पैसा आना चाहिए, चाहे कहीं से भी आए। अब क्या हो गया?
अब तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो दोस्त।
हम्म, गांव में तो तुम्हारी ज़मीन थी ना, चाचा जी के स्वर्गवास होने के बाद क्यों बेच दी?
कर्ज मेरे दोस्त, बाबूजी की बीमारी के इलाज में सब कुछ चला गया, ज़मीन भी बिक गई, सिर्फ एक घर रह गया है। तू तो जानता है जितना मैं कुछ कमाता हूँ थोड़ा सा अपने लिए बचा के बाकी सब घर भेज देता हूँ।
मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम गांव से शहर इसलिए आए हो। मुझे लगता था कि शायद तुम गांव में रहना नहीं चाहते हो, इसलिए शहर आ गए।
अपनी मिट्टी से कौन दूर रहना चाहता है, लेकिन मजबूरियाँ क्या कुछ नहीं कराती है।
काश उस समय पोटली में कोई पैसा लेकर आता और कहता कि ये ले चंदन, तू अपने बाबूजी का इलाज करा ले, जब तेरे बाबूजी ठीक हो जाएंगे तो लौटा देना। लेकिन ऐसा हो नहीं पाया यार।
तुझे पता है धीरज भैया इस मजबूरी पर भी कोई योजना जरूर बता देते कि सरकार स्वास्थ्य और ज़रूरत पड़ने पर क्या क्या योजनाएं लेकर आई है।
ये बात तो तू बिल्कुल सही कह रहा है।
भारत सरकार आर्थिक रूप से वंचित और गरीब लोगों के स्वास्थ्य को लेकर सचेत है। देश की जनता स्वस्थ रहेगी तभी तो देश तरक्की करेगा। इसीलिए आयुष्मान भारत योजना का शुरुआत किया गया है ताकि पैसों के अभाव में कोई भी इलाज से वंचित न रहे।
अरे हम लोग यहाँ सहायता समिति के प्रतिनिधि का चुनाव करने के लिए इकट्ठा हुए हैं ना, तो इस बीच में ही स्वास्थ्य और चिकित्सा का विषय कहाँ से आ गया? सहायता समिति के प्रतिनिधि या अध्यक्ष जो भी चुनाव करना है जल्दी जल्दी कर दीजिए।
चिंता मत करो रामलाल, चुनाव के लिए तुम्हारा नाम भी प्रस्तावित है। लेकिन अगर सब लोग इकट्ठा हुए हैं तो कुछ जानकारी वाली बात पर भी बात कर लेते हैं जो सबके काम आ सके।
भाई रामलाल, हमको पता है कि तुम बहुत मेहनत किए हो लोगों को समझाने के लिए कि तुम सहायता समिति को कितना अच्छा से संभाल सकते हो, लेकिन अभी धीरज बेटा कुछ बढ़िया बात कह रहा है, तुमको सुनने में क्या हर्ज है? तनी लाठी संभाल के बैठो थोड़ा देर।
इस योजना में परिवार का आकार, उम्र या लिंग के आधार पर कोई प्रतिबंध नहीं है। अस्पताल में भर्ती होने से पहले और उसके बाद का दोनों खर्चा शामिल है। मैं तो कहता हूं कि प्रधान जी के साथ मिलकर आप लोग इस सरकार की योजना का लाभ उठाइए।
केवल आयुष्मान भारत ही नहीं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना का भी आप सबको लाभ लेना चाहिए। ये निर्धन परिवारों को और कामगारों को स्वास्थ्य की सुरक्षा देने का एक सशक्त माध्यम है।
आप एकदम सही कह रहे हैं प्रधान जी। अब अपने किशन को ही देख लीजिए, शहर में गया था कुछ काम करने के लिए और वहां से ऐसा बीमार होकर आया है कि जितना कमाया नहीं उससे ज्यादा खर्च कर दिया बीमारी पे।
किशन जैसे तमाम लोगों को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत की गई है। अगर इसके बारे में आप लोगों को पहले पता होता तो सरकार द्वारा चुने गए अस्पताल में बेहतर इलाज हो पाता और पूरा खर्च भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के अंतर्गत पूरा हो जाता।
सही सही कहे हैं आप, लेकिन ये रामलाल को देखिए ना, देखिए बेचारा, इसका भी इच्छा पूरा कर दीजिए। देखिए ना कैसे देख रहा है।
हाँ, तो सभी लोगों को स्वयं सहायता समूह के बारे में पहले से ही बता दिया गया है और इस गठन से हर किसान को लाभ ही होगा। अब इस समिति के अध्यक्ष चुनने की प्रक्रिया को हम शुरू करते हैं।
हाँ, तो इस चुनाव में हमारे सूबेदार भाई के अलावा रामलाल का नाम भी प्रस्तावित किया गया है, और अगर किसी और को भी अपना नाम देना हो तो वो अभी दे दे।
अरे ये जो हमारा दोस्त है ना रामलाल, हम इसको समर्थन करते हैं। हमको पूरा भरोसा है कि वो इस काम को, इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छा से निभाएगा। क्यों भाइयों?
तो ठीक है, अभी देख लेते हैं कि, कि सूबेदार चाचा के समर्थन में कौन कौन है। अब जो भी सूबेदार चाचा के समर्थन में है, वो लोग अपना हाथ उठाइए।
जब अपने पास सूबेदार जैसा पढ़ा लिखा और जिम्मेदार आदमी है तो हम किसी और को क्यों चुनेंगे भाई?
ए, खाली पढ़ाई लिखाई से सब कुछ होता है। आदमी का अनुभव और गांव के बारे में कितना जानता है इस पर में कोई विचार नहीं करता है।
अब बहुमत तो सूबेदार भाई की तरफ है, अब इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है। मन से इस गांव के विकास में अपना सहयोग दो।
Kiske Roke Ruka Hai Savera.
बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज? कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान लाइव सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे।
Kiske Roke Ruka Hai Savera.
हाँ, जब अपने पास सूबेदार जैसा पढ़ा लिखा और जिम्मेदार आदमी है तो हम किसी और को क्यों चुनेंगे भाई?
ए, खाली पढ़ाई लिखाई से सब कुछ होता है। आदमी का अनुभव और गांव के बारे में कितना जानता है इस पर में कोई विचार नहीं करता है।
और नहीं तो का, अरे इस गांव में एक एक आदमी को हमारा दोस्त जानता है। अरे हम इसी गांव में पैदा हुए हैं और इसी गांव में सब कुछ देख रहे हैं।
अरे तो झगड़ा काहे कर रहे हो तुम लोग?
अरे झगड़ा की बात नहीं है, अरे शांति की क्या बात है?
शांति से बात नहीं कर सकते हो।
अरे तो गांव देखने से हो जाता है।
चुप।
ये देखना और अनुभव लेना दोनों में बहुत अंतर होता है। ये समिति का संचालन कैसे करोगे जब अनुभव ही नहीं है? इसके लिए तुमको सीखना और समझना पड़ेगा ना, कैसे हो जाएगा?
हाँ रामलाल, अब बहुमत तो सूबेदार भाई की तरफ है, अब इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है। देखो मेरी मानो तो मन से इस गांव के विकास में अपना सहयोग दो, सब लोग मिलकर काम करो। हाँ
प्रधान जी, किसी भी संगठन को चलाने के लिए एक राय होना जरूरी है, सबके सहयोग की आवश्यकता होती है। जैसे किसी मशीन का कोई पुर्जा खराब हो जाए तो वो मशीन अच्छे ढंग से काम नहीं करता, तो हम चाहते हैं कि सबका सहयोग मिले। वैसे बहुत आभारी हूँ आप सभी लोगों की जो आप लोगों ने हमें चुना। रामलाल भाई, अब तुम ही बताओ कि बगैर विवाद के कैसे हम लोग मिलकर काम कर सकते हैं।
सूबेदार एकदम दमदार बात बोला है दोस्त। अब
अब रामलाल चाचा गांव के विकास में अपना सहयोग देना चाहते हैं तो इसमें कौन सी बात बुरी है? इसमें एक पद और होता है, उपाध्यक्ष का। मतलब अध्यक्ष की गैर हाजिरी में उपाध्यक्ष को समिति का कार्य सुचारू रूप से चलाना होता है।
तब फिर एक काम करते हैं, अगर आप सबकी सहमति हो तो रामलाल को उपाध्यक्ष का पद दे देते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हैं? और वैसे भी चुनाव के लिए केवल दो ही नाम हमारे पास आए थे, एक सूबेदार और दूसरा रामलाल।
ये तो बहुत अच्छा रहेगा। अब तो तुमको कोई शिकायत नहीं है ना रामलाल? सूबेदार भी गांव की सेवा करना चाहता है और तुम भी गांव के भले के लिए काम करना चाहते हो। अब दोनों मिल के गांव का भला करो।
जब सबको यहाँ अपने मन का करना है तो हम काहे बीच में बोले? हम भी मुंह के बैठ जाते हैं, हम ही काहे खराब बने सबके लिए।
तुम तो हमसे बात ही मत करो।
माँ, हम ये पूछने आए हैं कि किरणिया कहाँ गई है?
हमको क्या पता, गई होगी कहीं। इस घर में हमको सब लोग बता कर जाते हैं का? और तुम तो हमसे बिल्कुल बात मत करो। हम जो कुछ भी कर रहे हैं तुम्हारे लिए कर रहे हैं, तुम्हारे लिए हम सबसे खराब बन रहे हैं, और तुम मौका पाते ही अपनी बहन पर बड़ा लाड प्यार आ रहा है। वाह बेटा जी,
अम्मा, थोड़ा सा झूठा प्यार दिखाने से अगर आपके बेटे का बड़ा फायदा हो रहा है तो इसमें कोनो हर्ज है का?
तुमको पता है ना कि वो इंजीनियर कितना ईमानदार है, वो अपने काम के बीच में रिश्तेदारी नहीं आने देगा।
लेकिन अम्मा, रिश्तेदारी में हमको काम निकालने आता है ना, हुँ? बस आप दुआ कीजिए ये रिश्ता पक्का हो जाए, उसके बाद देखिए गांव के विकास के लिए जितना भी टेंडर आएगा ना, वो सब आपके बेटे को मिलेगा।
ठीक है, हम भी देखते हैं कि जौन नागिन को तुम दूध पिला रहे हो ना, वो तुमको रास्ते में डसती है या तुम्हारे घर में उजियार करती है।
अब तुम देखते जाओ अम्मा।
अरे तुम नहीं जान रहे हो मंगरू भाई, ये जो धीरज है ना, वो हाथ पैर धो करके हमारे पीछे पड़ गया है। उस चक्रोड वाला मामला में तुम देखे ना किस तरह हमको अपमानित किया सबके सामने, और फिर से अभी बिना बात वाले उपाध्यक्ष का जो कठपुतली वाला पद है ना, ये देख करके फिर से वो साबित करने का कोशिश किया है कि हम केवल खैरात के हकदार हैं। कि उपाध्यक्ष का भार समिति में हम कैसे संभालते।
Kiske Roke Ruka Hai Savera.
गांवों और पिछड़े क्षेत्रों में सरकारी योजनाओं की जानकारी पहुंचा। देश में कौशल और क्षमता विकास कर ग्रामीणों को सामाजिक बदलाव और विकास से जोड़ने की दूरदर्शन किसान की पहल चौपाल चर्चा देखें सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे।
Kiske Roke Ruka Hai Savera.
हे भगवान, सब नाइंसाफी हमरे साथ करने के लिए होता है। एगो तो ये गोर टूटा हुआ है जो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अभी बैसाखी के सहारे कितना भाग दौड़ करे, और दूसर का सबके सामने इतना बड़ा अपमान।
अरे कौन किसका अपमान कर रहा है भाई? हाँ?
का है उस दिन तुम देखे नहीं थे का सबके सामने में वो धीरज कैसे हमारा अपमान करने में कौनो कसर नहीं छोड़ा था। हाँ?
ले आम खा। अरे खाओ ना, अरे अपना ही पेड़ में फरा था इसीलिए खिला रहे, कोई खरीद के नहीं खिला रहे। ले खाओ।
हमको मालूम है तुम कभी खरीद के खिलाओगे भी नहीं।
अरे मितवा खाओ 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 खाओ। अब हमको ये बताओ कि कैसे धीरज बेटा तुमको नीचा दिखा दिया है? कैसे दिखाया? अरे भाई तुमको उपाध्यक्ष का पद मिला है।
यही ना हुआ नीचे दिखाने वाला बात। आ? हम वहां उपाध्यक्ष बनने के लिए थोड़ी गए थे। अब ये तो ऐसा बात हो गया जैसे कि गोदाम खरीदने के लिए गए और हाथ में कटोरा पकड़ा दिया।
कटोरा पकड़ा दिया। अरे वहां देखे नहीं क्या सब सब लोग समिति में सूबेदार के समर्थन में हाथ खड़ा किए थे? इसमें धीरज बेटा क्या करेगा?
तब फिर हम उपाध्यक्ष बनने के लिए हम बोले थे का? आ? ये तो ऐसा लग रहा है जैसे कि सांत्वना में हमको पद पद दे दिया है बुलाने के लिए। अब तुम ही बताओ मंगरू भाई कि हमरा बेइज्जती है कि नहीं है? अब बताओ इस समिति का असली मालिक कौन हुआ? वो सूबेदार? हम क्या हुए? हम तो अपना मन से कोनो काम नहीं कर सकते। अब जो कुछ भी हमको फैसला लेना पड़ेगा सब उसी से पूछ करके लेना पड़ेगा।
अरे मितवा कैसी बात करते हो तुम? अरे सूबेदार कब से मालिक बन गया? अरे तुमने धीरज बेटा की बात नहीं सुना क्या? उन्होंने साफ साफ कहा था कि समिति का सभी फैसला मिलजुल कर लिया जाएगा, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों उस फैसले को प्रतिध्वनित करेंगे।
प्रतिनिधित्व।
हाँ प्रतिनिधित्व करेंगे।
हाँ।
यही बात बोला था, यही बात बोला था।
हाँ हाँ।
और उस सदस्य में हम भी हैं रामलाल।
हाँ।
और अगर हम कोनो बात को लेकर मना कर दिए तो फिर सूबेदार अपने मन की बात कैसे करेगा?
अरे तुम नहीं जान रहे हो मंगरू भाई, ये जो धीरज है ना वो हाथ पैर धो करके हमारे पीछे पड़ गया है। उस चक्रोड वाला मामला में तुम देखे ना किस तरह हमको अपमानित किया सबके सामने। हुँ? हमको तो जमीन का भुखाए हुए हैं जो उसका दिया हुआ खैरात का जमीन ले लेंगे। और फिर से अभी बिना बात वाले उपाध्यक्ष का जो कठपुतली वाला पद है ना, ये देख करके फिर से वो साबित करने का कोशिश किया है कि हम केवल खैरात के हकदार हैं।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं लगता है हमको। नहीं लगता है कि धीरज बेटा सोच कर ऐसा कुछ किया है। अरे धीरज बेटा कितना दिल का साफ लड़का है। अरे विदेश में नौकरी मिला था उसको, उसे छोड़कर बिना स्वार्थ के अपना लोगों के साथ गांव में रहता है।
यही तो हम तुमको बताना चाहते हैं मंगरू। ये तुम बताओ कि आज तक कोई बिना स्वार्थ का कोई काम करता है?
बताओ।
एक बात कहता रामलाल, हमको तुम्हें बताओ कि कौन सा स्वार्थ है धीरज बेटा का इसमें, कौन सा स्वार्थ है, हैं? अरे क्या नहीं है उसके पास, हैं? अरे भाई किसी को कुछ लेने के बजाय वो उसकी मदद ही कर देता है, कौन सा स्वार्थ होगा तुम ही बताओ हमको।
अब हम ये कैसे बता सकते हैं कि कौन सा स्वार्थ है? हम तो किसी के भीतर में घुस करके नहीं देखे हैं ना, बताओ। लेकिन तुम एक बात जान जाओ, वो कोनो बेचारा नहीं है।
अच्छा एक बात बताइए, ये ईमानदारी के पैसे से घर का खर्च चल जाता है का?
अगर इंसान लालच को छोड़ दे और अपनी जिम्मेदारी को संभाल ले तो ईमानदारी के पैसे से घर आराम से चल जाएगा चाची जी।
लेकिन इंजीनियर साहब, मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूँ, मेरी बहन भी आपसे कम नहीं है।
हमारे ब्लॉक के पदाधिकारी के पास आपकी जितनी भी कंप्लेन है उस कंप्लेन में सबसे ज्यादा किरण जी नहीं किया।
घर के लोग ही भेद खोलने लग जाएं तो दुश्मन की क्या जरूरत है।
पाना है अगर मंजिल दिन रात सदा चलना, बनना है अगर सोना सूरज की तरह तपना, बना लो अपने।